काला साया पार कर ही रही ही होती है कि अचानक एक बहुत गंदी सी बास पूरे घर में फैल जाती है ये पद्बू और ये आवाजे ये कौन हासरा है मा? ये बड़ोसी ना हमारे थोड़े अलग से है कहां हम शा काहारी और ये मास बच्छी खाने वाले छोड़ तु ध्यान मत दे और ग्रह प्रवेश कर और हाँ बहुत अपनी सास की एक बात हमेशा याद रखना इन पड़ोसियों से तो कभी बात नहीं करेगी अच्छे लोग नहीं है ये अपनी सास की ये बात मानेगी ना बेटा? हाँ मा जो आपके मर्जी मैं उनसे बात नहीं करूँगी अगले दिन प्रिया आपनी पहली रसोई बनाने रसोई घर में जाती है ये छोकी बास तो नाक में जा रही है एक काम करती हूँ खिडकी खोल देती हूँ प्रिया खिडकी खोलने जाती है इतने चाले? लगता है इस खिडकी को कभी खोला ही नहीं गया पर ऐसा क्योँ? ओ, नौन वेज की स्मेल आती होगी ना दो मिनिट के लिए खोल लेती हूँ फिर बंद कारतोंगी प्रिया खिडकी खोलती है खिडकी खोलते ही उसके नजर सामने वाले घर की खिडकी पर पड़ती है जहां एक लड़की खड़ी होती है हाथों में मेंदी, लाल रंगी साड़ी, बिल्कुल सची धजी मानो प्रिया की तरह ही वो भी नई नवेली पहू हो वो प्रिया को देख कर मुस्कराती है हे भगवान, माने तो इनसे बात करने को मना किया था प्रिया फॉरन ही खिडकी बंद कर देती है और तवे पर चड़े रूटी की और देखने लगती है पर वहाँ रूटी नव होकर मचली पड़ी होती है प्रिया बहुत डर जाती है और फॉरन रसुई की सफाई करने और फिर सभी के लिए खाना बनाने लग जाती है जब वो सबको खाना परुस्ती है सब तो ठीक है, मैं बेकार में चिंता कर रही थी हे भगवान, ऐसे ही पास अपनी कृपा बनाए रखना रात के बाग जब सब सो रहे होते हैं, तब प्रिया को पायल की आवाज सुनाई दिती है जिससे उसकी आँख खुल जाती है ये पायल की आवाज कहां से आ रही है? प्रिया उठकर उस आवाज के पीछे छट के सीडियों तक जाती है तभी उसे बच्चे के रोने की आवाज आती है प्रिया छट पर जाती है तो क्या देखती है वही लाल साड़ी वाली लड़की अपनी गोद में एक नवजात बच्चे को घुमा घुमा कर सुला रही है तभी प्रिया की नजर उसके पेट पर पड़ती है सुनिये बच्चा सो नहीं रहा है क्या मैं कुछ मदद करूँ नए ने आपके घर वालों को अच्छा नहीं लगेगा मैं संभाल लेगे सुनिया की गोद से बच्चा हाथ मार कर प्रिया की गोद में आने को छट पटाने लगता है दोनों घर अगर बगल में बने होने के कारण प्रिया उस बच्चे को गोद में ले लेती है प्रिया के पास आती ही वो सू जाता है बच्चे का वो स्पर्ष रात पर प्रिया भूलने ही पाती और अगली सुबव उच्छत पर कपड़े सुखा रही ही होती है तब ही उसे एक औरत इशारा करके बुलाती है शाम को जब घर पर कोई नहीं रहता बच्चे से मिलने के लिए प्रिया छिप कर अपनी पडोसन की घर चली जाती है और कुछ दिर बच्चे को खिला कर वापस लोटाती है इसके कुछ दिन बाद ही प्रिया को पता चलता है कि वो मा बनने वाली है ममता की खुशी का छिकाना नहीं रहता मा जी पता नहीं क्यों उल्टी आ रही है प्रिया भागती हुई वाश्रूम में जाती है तो हारी और लाल रूंकी उल्टी करती है उस उल्टी में से कीड़े निकलते हैं ये क्या? घूल और ये कीड़े? मा, मा प्रिया की आवाज सुनकर मम्ता दौड़ कराती है पर बीजिन में कुछ नहीं होता प्रिया हग की बक्की रह जाती है ये सब क्या हो रहा है? प्रिया घबरा जाती है और अपने कमरे में जाकर सूजाती है डर के कारण वो इतनी ठक जाती है कि उसकी आँख लग जाती है तब उसे ऐसा लगता है उसके पेट पर मानु कोई बैठा हुआ हो कौन हो? प्रिया के पेट पर एक पांच महिनी की बच्ची बैठी हुई थी जो बुरी तरह जली हुई थी मा तुम ही मुझे लाई ना अपने पेट में? मैं तुमारी मा नहीं हूँ, कान हो तुम? मा, देखो मैं जल गई बुरी तरह से छे मैंने पेट में रेने को भी मुझे नहीं मिला सेला दो ना मा बचाओ, बचाओ, मा ममता दोड़ कर कमरे में आती है प्रिया की बाते सुनकर वो सब समझ जाती है तु कहीं बगल वाले घर में तो नहीं जाकर आई ना बहु मुझे माफ कर दो मैं गई थी मा उस घर में सब मरे हुए हैं बहु कई साल पहले स्निहा उस घर में बहु बन कर आई थी कुछी दिन में वो एक बच्चे को जनम देने वाली थी पूरा घर बच्चे के आने की खुशी में खोया था कि एक तीन अचानक उस घर में आग लग गई, सब बुरी तरह जल कर मर गए, गौरी आज भी दादी बनने का इंतजार कर रही है, और इसलिए स्नीहा ने अपना अजन्मा बच्चा तुम्हारी कोक में डाल दिया ममता ये कह रही होती है के पीछे से उसके पैरों को इक बच्चा पकड़ लेता है दादी, दादी मा, इस नीहा की गोद में यही बच्चा था, ये बच्चा कौन है फिर? तेरी मोट है तेरी भी दादी जिस जिसका ममता को डर था वही हो क्या ममता निवास के उपर मौत ने जादर बिछा दी थी प्रिया का पेट ऐसे बढ़ जाता है मानो नव मैने का हो दो हाथ उसकी पेट से बहा निकलते हैं बहु, संतोश को फोन कर, किसी पंडिजी को बुला बहु प्रिया का पती भागता हुआ घर आता है ये तो होना ही था मा तेरा पाप तेरे सामने आ गया तो तु से नहीं पा रही है इसने हाँ घर में आग लगी नहीं थी मा ने लगाई थी प्रॉपर्टी की लालच में और वो बच्चा मेरी पहली पत्नी का बच्चा है मेरा बेटा जो कि उस आग की चपेट का शिकार हो गया था मैंने तुमसे ये सब मा के कहने पर छुपाया था मुझे माफ कर दो प्रिया तुम तुम अगर चाहो तो यहां से जा सकती हो मैं तुम्हें किसी भी बंदन में रखना नहीं चाहतू मेरी शादी हुई है आपसे मैं आपको छोड़ नहीं सकती पर उससे पहले हमें इस निहा उसकी मा और बच्चे की आत्मा की शान्ती करवानी होगी संतोश और ममता गौरी की घर जाते हैं अंदर सब कुछ जला हुआ होता है जमेन पर जली हुई लाशें बिखरी हुई थी ममता रो रो कर अपनी करनी की माफी गौरी से मांगती है प्रियास निहा की घर वालों का अंतिम संसकार करवा दीती है और ममता निवास फिर से आत्माओं के साए से मुक्त हो जाता है